हे गाइस कैसे हूँ गाइस देखो आज किस वीडियो के अंदर में आपको एक ऐसा तरीका पताने वाला हूँ ड्रेकन टाइकर गेम खेलने का जिसके अंदर आप विनिंग कर सकते हो अच्छे तरीके से एंड मुझे नहीं लगता कि अभी तक किसे ने इस तरीके के ट्रिक एकस्प्लैन की होगी यूटूब के अपर तो यहाँ पर आपको एक फोर्मला यूज करना है जिसे हम कहते हैं कम एंड जादा ठीक है इस तरीके से भी इस गेम को विन किया जा सकता है और वो कैसे किया जात तो सिर्फ लिमिटेड रमी है जिनके नतरा वर्किंग है तो यहाँ पर आपको होली रमी देखना है ठीक है होली रमी के नतरा आप इसको ट्राइ कर सकते हो लिंक आपको डिसके ब्सक्रेप्शन में मिल जाएगा तो यहाँ पर आप चेक करो किस तरफ ज़्यादा पर जादा बेटिंग लग रही है ठीक है तो यहाँ पर आपन जैसे जैसे बेटिंग लगते रहेगी इसको अपन नोट करते रहेंगे और फिर आपन जो ही यहाँ पर विनिंग करेंगे ठीक है अभी आपन देख सकते हैं कि ड्रेगन पे कम था एंट टाइकर पे जादा तो अब जो है, मुझे यसा लगता है, इसने low को जीता दिया, कम वाली side को जीता दिया, तो अब जो है, यह ज़ादा वाली side को win कराएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको पैसा रखना है, च्छा कासा, 1000 रुपे तक का आपको balance रखना है, अब जिस तरफ जादा पैसा लगा, उस तरफ मैंने बेट करा दी, क्योंकि पिछले round में, इसने जिस तरफ जादा पैसा लगा था, उसको जीता आया था, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, इसने again, वापस से low को win करा दिया, मैंने वापस से लिख दिया L, यानि, जिस तरफ कम पैसा लगा, उसको इसने win करा दिया, कोई बात नहीं, अभी यहाँ मोटा पैसा अपन यहाँ पर निकालेंगे, and again अपनको को गया ही करना है, इसने पिछली बार low वाली side को win करा था, again अपनको किस पर लगाना है, जिस तरफ जादा पैसा लगा, इस तरफ में यहाँ पर लगानी वाला हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, जिस तरफ इस तरफ ड्रेगन के उपर जादा लगा था, मैंने ड्रेगन के उपर लगाया, and again फिर यहाँ पर जो है, अपना low सो गया, यानि इसने again जिस तरफ कम पैसा लगा, उसको win करा दिया, तो यहाँ पर मैं अपने जो IP ADS के अंदर लिख देता हूँ, L, मतलब again इसने low वाली side को win करा दिया, ठीक है, अब देखो continuous ने तीन बार जिस तरफ कम पैसा लगा, उसको जीताया, ठीक है, तो अब तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांस है कि जिस तरफ ज़्यादा पैसा लगाएगा, उसको जीताया, जब तीन बार इसने लगा, कम वाली side को जीताया, तो अब की बार में पूरा प अच्छी तरफ किसे explain करने वालाओ, ठीक है, यहाँ पर आपने एक बार में अच्छा कैसा पैसा निकाल लिया, अगीन जो है, मैं यहाँ पर हाई वाली side को जीता दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ L, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर मैंने L लेक लिख लिया है, अगेन आपन क्या करेंगे, इसने L को जीताया, यानि लो वाली side को जीताया, तो अब जो है, अपन हाई वाली side भी bet करेंगे, ठीक है, हाई वाली, यहाँ पर मैंने high को target कर रखा है, आप चाहँ तो लो को भी target कर सकते, क्योंकि लो बहुत ज्यादा वार आत ठीक है, कोई बात नहीं, दो बार इसने low को win करा दिया, फिर चेक करते हैं, ठीक है, अब इसने continue दो बार low को win करा दिया है, अब तो मुझे लगता है कि शायद ही high वाली side को win कराएगा, तो यहाँ पर थोड़ा पेसा ज्यादा रखना आपने पास, ठीक है, ऐसा नहीं कि आ आगे बढ़ाते हैं, तो इन चीजों का follow करोगे ना, तो बहुत जादा winning करोगे, अब यहाँ पर दिको high पे इसने win करा दिया, अब दिको इसने high को win करा दिया, और मुझे फिर से यसा लगता ही, शायद कि यह high को एक बार और जीता आएगा, क्योंकि इसने अभी तक continue high को एक बार भी नहीं जीता है, तो मैं यहाँ यहाँ पर high को पर फिर से बेट मारूंगा, ठीक है, high वाली side मैं यहाँ पर 50 रुपीज ही मारा, इसने अगेन वापस से जिस तरफ कम पेसा लगा उसको win कराया, तो मैं यहसा नहीं करा कि आप high को टारगेट करो, आप लोग को भी टारगेट कर सकते हो, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ, L यानि इसने अगेन लोग को win करा दिया, अब जो आपन वाई अपना target किया है, इस किया था, पचास कलोज किया था, 200 मैं यहाँ पर बेट किया, एंड यहाँ पर win हो चुका है, ठीक है, मात्र इतने सा, इतने सी बेटिंग सा पन ने खेली है, एंड यहाँ पर winning आप देख सकते हो, कितनी होई है, 100, I think 1000 तो हो गई होगी, इसने high को win करा दिया, अब high को win करा दिया, तो मुझे लगता है कि अब यह low को win कराएगा, ठीक है, high को win कराने के बाद में, यह low को win कराएगा, तो यहाँ पर जो है, मैं low को टार्गेट करने वाला हूँ की बार, एंड यहाँ पर time को, end moment पर आपको बेट करनी है, इस चीज का जहां रखना है, and यहाँ पर दि एक भी देता हूँ इसको, L, लेयानी low side, ठीक है, अब इसने low को win करा दिया, तो अभी यह high को भी जीताएगा, ठीक है, अब यह low को जीता दिया, अब यह high को win कराएगा, तो अपना जो target हो चुका है, वो है high, तो यानि जो ही dragon को यहाँ पर win कराएगा, 100 रुपिस मैंने dragon क win करा दिया, कोई बात नहीं, अब अपना वही target हो चुका है, high वाला, कि अपनको high पर bet करना है, continuous ने दो को, दो बार, जो है low को win कराया था, अब जो है, अपनको high पर bet करना है, ठीक है, high अब इस टाम पर लग रहा है, अपना dragon, I think dragon ही है, ठीक है, तो dragon के उपर यहाँ पर, जो को मैं bet करके वाला हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने 300 रुपे की betting मार दिया, dragon के उपर, एंड इसने देखो वापस से, जिस पर कम पैसा लगा, उसको इसने win करा दिया, कोई बात नहीं, 300 को अपने यहाँ पर loss हो गया, अब यहाँ पर दुबारा से अपन इस चीज को try कर यहाँ पर जो है, मैं अपकी बार, बड़ा मांट यहाँ पर खेलने वाला हूँ, एंड हाई को पर मैं यहाँ पर बेट मारता हूँ, ठीक है, 500-600 का मैंने यहाँ बेट मार दिया है, यहाँ पर दिको winning, आपके सामने यहाँ बेट्स लगा रहा हूँ, आपके सामने खेल के दिखाया है, जो profit हुआ है, वा आपके सामने हुआ है, आपर आप देख सकते हो, एंड यहाँ पर around 1147 का यहाँ पर मेरा profit हो चुका है, सिर्फ इतनी से betting मैंने खेली, ठीक है, यहाँ पर मैंने लिक भी दिया कि हाई, ठीक है, यह points आप चेक कर सकते हो, इन 3-4 points में आपने winning क पर नहीं गया, सिर्फ तीन लेवल, दो लेवल पर अपना winning हो चुका है, यहाँ पर around 1K का इसा अपना profit निकाला है, 1000 अगर आपको वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, जिसको समझ में नहीं आईए, वो इस वीडियो को ज़रा सब्सक्राइब कर दियां से इतना मुश्किल नहीं है, आप समझ रहे होंगे, इसका algorithm में सिंपल सा, ज्यादा एंड हाइ, कम ज्यादा बेट्स को, कंट्रोल करके रखना, संतुलन बनाया रखना, तो उसी चीज़ को follow करो, आप दिन कर जाओगे, एंड होले रिमिड आउलो